सबसे पहले मैं आपसे हाथ जोड़कर माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि आज के विषय को समझाने के लिए मैंने कुछ शारीरिक बातों को लिया है, क्योंकि आज के समय में बहुत सारे लोगों का मन, बहुत सारे लोगों की नज़रें आत्मिक रूप में नहीं परंतु शारीरिक रूप में अधिक है। आत्मिक जीवन की तरफ कम परंतु शारीरिक जीवन की तरफ ज़्यादा है। इसलिए मैंने सोचा कि आज आत्मिक बातों को समझाने के लिए कुछ शारीरिक बातों का उदाहरण दूं, इसलिए मैंने आपसे पहले से माफ़ी मांग लिया है। और आज का मेरा विषय है, क्या आपको सच्चा प्यार हुआ है? तो जिसे सच्चा प्यार होता है तो उसे नींद नहीं आती। ये पहला है, उसे नींद नहीं आती, बेचैन बेचैन रहती है या फिर बेचैन बेचैन रहता है। दूसरा है, ठीक से भूख नहीं लगती या फिर हम कहें कि ठीक से भूख नहीं लगता। तीसरा हम देखते हैं, जिन्हें सच्चा प्यार होता है वे देर तक अपने प्रेमिका से या फिर अपने प्रेमी से बात करती रहती है या फिर बात करता रहता है। चौथा हम देखेंगे, एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने की खुशी में या फिर एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने के लिए सज धज कर घर से निकलती है या फिर हम कहें कि श्रृंगार करके घर से निकलती है। पांचवा हम देखेंगे, जिसे सच्चा प्यार होता है वो हमेशा खुश रहता है। कई लोग कहते हैं कि मुझे सच्चा प्यार मिल गया, मैं बहुत खुश हूँ, मेरा जीवन बदल गया है। तो जिन्हें सच्चा प्यार होता है वो हमेशा खुश रहती है या फिर खुश रहता है। छठवां हम देखेंगे, एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने के लिए बेताब रहती है या फिर एक प्रेमी अपने प्रेमिका से मिलने के लिए बेताब रहता है कि कब मैं उनसे जाकर मिलूं। सातवां हम देखेंगे, एक सच्ची प्रेमिका केवल अपने प्रेमी से ही प्रेम करती है या फिर एक सच्ची पत्नी अपने पति से ही सच्ची प्रेम करती है या फिर एक प्रेमी अपने प्रेमिका से सच्चा प्रेम करता है या फिर कोई पति अपने स्त्री से, अपनी पत्नी से सच्चा प्रेम करता है। तो ये सात बातें हमने देखा। अब हम अपना विषय शुरू करेंगे। नींद नहीं आती। जिसे सच्चा प्रेम होता है उसे जल्दी नींद नहीं आता या फिर नींद नहीं आती, जागते रहती है या फिर जागते रहता है।
आज कलीसिया मसीह की दुल्हन के समान है और मसीह यीशु कलीसिया का दूल्हा है। क्या आज कलीसिया प्रभु यीशु मसीह से सच्ची प्रेम करती है? क्या आज कलीसिया प्रभु यीशु मसीह से दिल से प्यार करती है? जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह से दिल से प्यार करती है या फिर दिल से प्रेम करती है, उनके बारे में मैं कुछ आयत निकालूंगा बाइबल से और इसको हम पढ़ेंगे मत्ती रचित सुसमाचार चौबीस अध्याय बयालीस पद में। और यहाँ पर लिखा है, इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारा प्रभु किस दिन आएगा। जो प्रभु यीशु मसीह की सच्ची कलीसिया है, वे हमेशा प्रभु यीशु मसीह के इंतज़ार में जागती रहती है, प्रेम करती है अपने प्रभु से। क्या आज हम जिस मंडली में रहते हैं उस मंडली के लोग प्रभु के प्रति जागृत हैं, प्रभु के प्रति सचेत हैं? जागते रहने का अर्थ सिर्फ ये नहीं है कि हमें रात को सोना नहीं है। जागते रहने का अर्थ है हमें सजग और तैयार रहना है अपने प्रभु यीशु के लिए। कई सारी मसीह बहनें या फिर मसीह भाई प्रभु यीशु मसीह के आगमन के इंतज़ार में लगे हुए हैं। रात रात भर जाग जाग कर प्रार्थना करते हैं, देर रात तक बाइबल पढ़ते हैं, देर रात तक प्रभु से प्रार्थना करते हैं, अपने जीवन की चौकसी करते हैं। क्या आज प्रभु यीशु की कलीसिया यीशु मसीह के प्रति जागृत है या फिर सो रही है संसार के साथ? जो कलीसिया इस संसार में खोए हैं, जो कलीसिया सोई हुई है, वो कैसे प्रभु यीशु मसीह के साथ जाएगी? प्रभु यीशु मसीह तो उसी कलीसिया को लेकर जाएगा जो जागृत है, जो स्ट्रांग है। जो कलीसिया प्रभु यीशु के आने के इंतज़ार में जाग रही है, प्रभु यीशु मसीह के आने में जागृत है, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर जाएगा। इस बारे में हम एक आयत और पढ़ेंगे, पहला थिस्सलुनीकियों पाँच अध्याय और उसका छह पद। और यहाँ पर लिखा है, इसलिए हम दूसरों के समान सोते न रहें, पर जागते और सावधान रहें। बाइबल कह रही है, परमेश्वर का वचन कह रहा है, जैसे संसार के लोग सो रहे हैं मुर्दों के समान, जैसे संसार के लोग सो रहे हैं जिन्हें जीवित आशा नहीं है, जिनके पास जीवित आशा नहीं है, जिनके पास कोई उम्मीद नहीं है, ठीक आज उसी प्रकार से जो कलीसिया सो रही है उसे प्रभु यीशु मसीह लेकर कैसे जाएगा। परंतु जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के प्रति जागृत है, प्रभु यीशु मसीह के प्रति सचेत है, उस कलीसिया को, उस दुल्हन को प्रभु यीशु मसीह अपने साथ लेकर जाएगा।
मत्ती रचित सुसमाचार जब आप 25 अध्याय में पढ़ेंगे तो वहाँ पर 10 कुंवारियों का दृष्टांत बताया गया है, अर्थात वो 10 कलीसिया है, जिसमें से पाँच जाग रही थी और पाँच सो रही थी। इसको जब हम पढ़ते हैं मत्ती रचित सुसमाचार 25 अध्याय एक से तेरह तक में, तो यहाँ पर लिखा है 25 का तेरह पद में, इसलिए जागते रहो क्योंकि तुम न उस दिन को जानते हो न उस घड़ी को। हमारा प्रभु यीशु मसीह कब आ जाएगा हम नहीं जानते। इसलिए आज हर एक कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह के प्रति जागृत होना है, प्रभु यीशु मसीह के प्रति सचेत होना है। जागते रहने का अर्थ है प्रभु यीशु के आगमन के इंतजार में लगे रहना है। तो एक सच्चे कलीसिया को नींद नहीं आती, इसका अर्थ है एक सच्ची कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के आगमन में जाग रही है, सो नहीं रही है। परंतु जो कलीसिया आज संसार के साथ सो रही है वे मुर्दे के समान हो चुके हैं, क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता भी है, हे सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ, तो मसीह की ज्योति तुझ पर चमकेगी। तो हमने देखा पहली बात कि एक सच्चे प्रेमी को या फिर एक सच्चे प्रेमिका को नींद नहीं आती। तो वैसे ही एक सच्ची कलीसिया को, जो प्रभु यीशु की सच्ची कलीसिया है, जो प्रभु यीशु से सच्चे प्रेम करते हैं, वो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के प्रति जागृत रहती है, सोई नहीं रहती, संसार के कार्यों में, संसार के कामों में खोई नहीं रहती। दूसरा हम देखेंगे, भूख नहीं लगती। एक सच्ची प्रेमिका को जब सच्चा प्यार मिल जाता है तो उसे भूख नहीं लगती, या फिर एक सच्चे प्रेमी को अपना सच्चा प्यार मिल जाता है तो उसे भूख नहीं लगता। तो भूख नहीं लगता का अर्थ क्या है? आज जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के प्रति सचेत और जाग, जागृत है, वो कलीसिया उपवास करती है। और जो मसीह भाई बहन सच्चे हृदय से उपवास करती है उसे भूख नहीं लगती, बल्कि कुछ मसीह भाई बहनों को उपवास रहने में बहुत आनंद मिलता है, बहुत खुशी मिलता है। अब जो तीन टाइम भर भर पेट के खाना खाते हैं वो तो उंगली उठाते हैं कि उपवास रहने से क्या मिलता है, उपवास रहने से क्या पवित्रता मिलता है। तो देखिए, उंगली उठाने वालों को उंगली उठाने दीजिए। हमारा काम है प्रभु यीशु के प्रति जागृत रहना। जो कलीसिया प्रभु यीशु से सच्ची प्रेम करती है वो कलीसिया उपवास भी करती है, क्योंकि प्रभु यीशु के चेले भी उपवास रखते थे। ऐसा नहीं है कि प्रभु यीशु के चेले उपवास नहीं रखते थे। वो आयत हम पढ़ेंगे प्रेरितों का काम तेरह अध्याय दो और तीन पद।
और यहाँ पर लिखा है, जब वे उपवास सहित प्रभु की उपासना कर रहे थे तो पवित्र आत्मा ने कहा, मेरे लिए बरनबास और साउल को उस काम के लिए अलग करो जिसके लिए मैंने उन्हें बुलाया है। यहाँ पर जो उपवास का बात बता रहा है, ये प्रभु यीशु मसीह के चेले उपवास रह रहे थे। जब प्रभु यीशु मसीह क्रूस पर मारा गया, गाड़ा गया और पवित्र शास्त्र के अनुसार वह मुर्दों में से तीसरा दिन जिंदा हुआ और चालीसवें दिन जब प्रभु यीशु मसीह स्वर्ग गया तो, तो उसके बाद प्रभु यीशु मसीह के प्रेरित इस दुनिया में धूम मचाने लगे। और प्रभु यीशु मसीह के चेले, प्रभु यीशु मसीह के प्रेरित प्रभु यीशु मसीह के लिए उपवास रहते थे, प्रभु यीशु मसीह के लिए उपवास रखते थे और निरंतर प्रार्थना करते थे। तो आज जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के प्रति उपवास सहित प्रार्थना कर रही है, वो कलीसिया जागृत है। परंतु जो कलीसिया उपवास में बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही है, जिन्हें उपवास से कोई मतलब नहीं है, इसका अर्थ है वो कलीसिया प्रभु यीशु से शायद ही सच्ची प्रेम कर रही है। क्योंकि जिन्हें सच्चा प्रेम होता है उन्हें तो ठीक से भूख भी नहीं लगता। फिर हम कहते हैं कि हमें यीशु से सच्चा प्रेम है और पेट भर भर कर खा रहे हैं और दुनिया के आनंद में, मौज में लीन हैं। फिर हम कैसे कह दें कि हम यीशु से सच्चा प्यार करते हैं? हालांकि उपवास अपनी स्वेच्छा है, या तो हम महीने में एक बार उपवास रह सकते हैं, या फिर पंद्रह दिन में एक बार उपवास रह सकते हैं, या फिर हफ्ते में एक बार उपवास रह सकते हैं, लेकिन हम रह सकते हैं, इसमें कोई नियम नहीं है। परंतु यदि हम उपवास रहते हैं तो हम शरीर की अभिलाषाओं को मारकर आत्मा में हम मजबूत बनते हैं, क्योंकि परमेश्वर आत्मा है। और जब हम आत्मा में उपवास रहते हैं तो हम शारीरिक अभिलाषाओं को मारकर हमारा जो रिश्ता है परमेश्वर के प्रति वो मजबूत बनता है और हम अपने आत्मिक जीवन को और भी मजबूत बनाते हैं। तो हम हो सके तो हम उपवास रहें, क्योंकि प्रभु यीशु के चेले भी उपवास रहते थे। एक आयत मैं और बता दूं, लूका रचित सुसमाचार दो अध्याय और उसका छत्तीस से अड़तीस पद। और यहाँ पर हम देखते हैं एक हन्ना नाम की भविष्यवक्तिन थी जो रात दिन उपवास करती थी, रात दिन परमेश्वर से प्रार्थना करती थी। और यहाँ पर लिखा है लूका दो का छत्तीस से अड़तीस तक में, असेर के गोत्र में से हन्ना नामक फनुएल की बेटी एक भविष्यवक्तिन थी। वह बहुत बूढ़ी थी और विवाह होने के बाद सात वर्ष अपने पति के साथ रह पाई थी। वह चौरासी वर्ष से विधवा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी, पर उपवास और प्रार्थना कर कर के रात दिन उपासना किया करती थी। और वह उस घड़ी वहाँ आकर प्रभु का धन्यवाद करने लगी और उन सबों से जो यरूशलेम के छुटकारे की बाट जो रहे थे, उस बालक के विषय में बातें करने लगी। तो हन्ना भविष्यवक्तिन रात दिन उपवास रहती थी, प्रार्थना करती थी और इज़राइल के शांति की बाट जोहती थी। और जब प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ तो वही भविष्यवक्तिन आकर कहने लगी, लोगों को बताने लगी कि यही इज़राइल को शांति देगा, यही इज़राइल को छुटकारा देगा। तो उपवास रहना बहुत अच्छी बात है। तो जो कलीसिया प्रभु यीशु के प्रति उपवास रख रही है तो वो कलीसिया बहुत ही मजबूत है। इसलिए यदि हम अपने कलीसिया को, अपने मंडली को, जो यीशु की मंडली है, उसे मजबूत बनाना चाहते हैं तो हमें चाहिए कि हम प्रभु से प्रार्थना करें और उपवास भी रहें, क्योंकि उपवास रहना और भी अच्छी बात है। यदि नहीं भी रह सकते हैं तो इसमें कोई बात नहीं, हम परमेश्वर से सच्चे हृदय से प्यार करें, लेकिन रह सकते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। तो हमने देखे दूसरा कि जिसे सच्चा प्यार होता है उसे भूख नहीं लगता। तो जिस कलीसिया को यीशु के प्रति सच्चा प्रेम है वो कलीसिया उपवास करती है। तीसरा हम देखेंगे देर तक अपने आशिक से बातचीत करते रहना। जिसे सच्चा प्यार होता है ऐसे प्रेमिका अपने प्रेमी से घंटों बात करती रहती है, चाहे मोबाइल में हो, चाहे कॉलिंग के द्वारा हो, चाहे व्हाट्सएप के द्वारा हो, चाहे फेसबुक के द्वारा हो। वैसे ही प्रेमी भी अपने प्रेमिका से घंटों बातचीत करते रहता है। इसका अर्थ अब हम आत्मिक बातों में लेकर जाएंगे। जो कलीसिया प्रभु यीशु से सच्ची प्रेम करती है वो कलीसिया निरंतर प्रार्थना में लगे रहती है, निरंतर प्रार्थना में। बाइबल में लिखा है पहला थिस्सलुनीकियों पाँच अध्याय सत्रह पद, और वहाँ पर लिखा है निरंतर प्रार्थना में लगे रहो। तो जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह से सच्ची प्यार करती है, सच्चा प्यार करता है, वो कलीसिया रात दिन प्रार्थना में लगे रहती है कि हमारा यीशु आए, हमारा प्रभु आए और हमें यहाँ से लेकर जाए। लेकिन जो कलीसिया रात दिन प्रभु के प्रार्थना में नहीं लगी हुई है, सिर्फ संडे को एक दिन प्रार्थना कर रही है और बाकी छः दिन संसार के कार्यों में लिप्त है, वो शायद ही यीशु की सच्ची कलीसिया है। परंतु जो कलीसिया निरंतर प्रार्थना में सातों के सातों दिन प्रार्थना में लगी हुई है, वो कलीसिया यीशु की सच्ची कलीसिया है।
वो कलीसिया यीशु का सच्चा कलीसिया है। अब इसका मतलब ये नहीं कि हम सातों दिन चर्च में रहें। इसका अर्थ मैं आपको बताता हूँ कि हम हर रविवार परमेश्वर की संगति करें और यदि हम छः दिन कहीं काम पर जाते हैं तो हम काम करते करते परमेश्वर से मन में प्रार्थना कर सकते हैं। यदि स्त्रियाँ घर में हैं, बर्तन धो रही है, झाड़ू पोछा कर रही है, घर के कार्यों को कर रही है, तो आत्मा में होकर, मन में होकर निरंतर प्रभु से प्रार्थना कर सकती है। इसे कहते हैं निरंतर प्रार्थना में लगे रहना, अर्थात परमेश्वर से बातचीत करते रहना। वैसे ही पुरुष भी जब काम पर जाते हैं तो वे निरंतर प्रभु के ध्यान में रहें, निरंतर प्रभु से प्रार्थना करते रहें। तो जो पुरुष, जो मसीह पुरुष और जो मसीह स्त्री निरंतर प्रभु से प्रार्थना करते रहती है या फिर करते रहता है, चाहे काम करते वक्त, चाहे सफ़र में, चाहे कहीं आने जाने में, तो वो कलीसिया बहुत मजबूत है और उसे सच्चा प्रेम कहते हैं और ऐसी कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह अपने साथ लेकर जाएगा। इफिसियों छः अध्याय अट्ठारह पद में लिखा है, और हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनती करते रहो और इसीलिए जागते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए लगातार विनती किया करो। यहाँ बाइबल कहती है कि हमें हर समय प्रार्थना करते रहना है। प्रार्थना करने का अर्थ ये नहीं है कि सिर्फ हम कलीसिया में ही प्रार्थना करें या फिर हम बंद कमरे में प्रार्थना करें। हम चलते चलते भी प्रार्थना करते रहें, हम काम करते करते प्रार्थना करते रहें, हम हमेशा मन में प्रभु से प्रार्थना करते रहें। इसे कहते हैं परमेश्वर से बातचीत। और जो कलीसिया निरंतर प्रभु से प्रार्थना कर रही है वो कलीसिया सच्ची है, परंतु जो कलीसिया निरंतर प्रभु से प्रार्थना नहीं कर रही है, संसार के कामों में खोई है, संसार के चीज़ों में लिप्त है, वो मेरे ख्याल से एक सच्ची कलीसिया नहीं हो सकती। चौथा हम देखेंगे, एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने के लिए खुशी में सज धज कर घर से निकलते हैं या फिर श्रृंगार करके निकलते हैं। तो जो कलीसिया आज प्रभु यीशु मसीह में श्रृंगार किया है, उस कलीसिया को, उस दुल्हन को प्रभु यीशु मसीह अपने साथ लेकर जाएगा। तो वो श्रृंगार क्या है? वो श्रृंगार है परमेश्वर के द्वारा पवित्रता, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा सत्यता, पवित्र आत्मा के द्वारा सहभागिता। आज जो कलीसिया परमेश्वर के द्वारा पवित्रता, प्रभु यीशु मसीह के द्वारा सत्यता और पवित्र आत्मा की सहभागिता में चल रही है, वो कलीसिया यीशु मसीह में श्रृंगारित है, यीशु मसीह में सुसज्जित है। उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर जाएगा। और जो कलीसिया पवित्रता में, सत्यता में और पवित्र आत्मा की सहभागिता में नहीं है, तो उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह फिर लेकर कैसे जाएगा?
तो हम या फिर हमारी मंडली में जितने भी मसीह भाई बहन हैं, हम यीशु से सच्चा प्यार करें। हम पवित्रता में, सत्यता में और पवित्र आत्मा की सहभागिता में हम सुसज्जित बने। हम इन चीज़ों को अपने जीवन में धारण कर लें, तब हम जिस मंडली में रहते हैं वो प्रभु यीशु मसीह के प्रेम में सुसज्जित हो जाएगी। परंतु जो कलीसिया परमेश्वर के आत्मा में अर्थात पवित्रता में, प्रभु यीशु मसीह की सत्यता में और पवित्र आत्मा की सहभागिता में नहीं चल रही है, तो उस कलीसिया को, उस दुल्हन को प्रभु यीशु मसीह अपने साथ लेकर कैसे जाएगा जो श्रृंगार नहीं किया है। फिर हम पांचवा देखेंगे, जिन्हें सच्चा प्यार मिल जाता है वो हमेशा खुश रहता है या फिर खुश रहती है। वैसे ही कलीसिया प्रभु यीशु मसीह की दुल्हन है और प्रभु यीशु मसीह हमसे सच्चा प्यार करता है, तो हमें खुशी होना चाहिए, हमें अपने प्रभु में आनंदित होना चाहिए कि हमें अपना सच्चा प्यार मिल गया है। क्योंकि इस दुनिया में सबका प्यार झूठा हो सकता है। एक पति का प्यार झूठा हो सकता है, एक पत्नी का प्यार झूठा हो सकता है, बेटे बेटियों का प्यार झूठा हो सकता है, माँ बाप का प्यार झूठा हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा कि झूठा है, हो सकता है, हो सकता है कि हमारे माँ बाप हमसे सच्चे प्यार करते हो, हमारी पत्नी हमसे सच्चा प्यार करती हो, हमारे पति हमसे सच्चा प्यार करता हो, हमारे बच्चे हमसे सच्चे प्यार करते हों, लेकिन इन सबसे प्यार से बढ़कर हमारा प्रभु का प्यार है, जिसने हमारे लिए क्रूस पर अपनी जान दी हमें बचाने के लिए। इसलिए सबके प्यार से बढ़कर हमारा प्रभु का प्यार है। इस दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो झूठे प्यार के शिकार हो चुके हैं, परंतु प्रभु यीशु मसीह अपनी कलीसिया से, अपने लोगों से सच्चा प्रेम करता है। उसने कभी हमसे झूठा प्रेम नहीं किया। तो हमें खुश होना चाहिए, कलीसिया के लोगों को खुश होना चाहिए, कलीसिया को खुश होना चाहिए कि कलीसिया को सच्चा प्रेम करने वाला प्रभु मिला है, यीशु मिला है। इसलिए हमें हमेशा आनंदित रहना चाहिए। पहला थिस्सलुनीकियों पाँच अध्याय सोलह पद में लिखा है, सदा आनंदित रहो। तो किस में आनंदित रहना है? प्रभु में आनंदित रहना है, हमें यीशु में आनंदित रहना है। आज कलीसिया को चाहिए कि वो अपने यीशु में आनंदित रहे, प्रभु यीशु मसीह में आनंदित रहे। फिलिप्पियों चार अध्याय चार पद में पढ़ते हैं तो यहाँ पर भी लिखा है, प्रभु में आनंदित रहो। किसमें? प्रभु यीशु मसीह में। परंतु जो कलीसिया आज इस संसार के धन दौलत में आनंदित है तो उनका प्यार कैसे सच्चा हो सकता है? जो कलीसिया आज संसार के संसारिक वैभव में, सांसारिक अभिलाषाओं में, सांसारिक सुख में आनंदित है, तो उसका प्यार कैसे सच्चा हो सकता है? परंतु जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के प्रेम में आनंदित है, प्रभु यीशु मसीह के प्रेम में खुश है, प्रभु यीशु मसीह में खुश है, वो कलीसिया यीशु की सच्ची कलीसिया है।
क्या आज हम जिस मंडली में रहते हैं, क्या आज हमारी मंडली के लोग प्रभु यीशु मसीह में आनंदित है या फिर रात दिन दुखी रहते हैं कि मेरे पास खाने को नहीं है, मेरे पास पहनने को नहीं है, मेरे पास कपड़े नहीं हैं, मेरे पास ये घटी है, मेरे पास वो घटी है, आज मैं ये परेशानी में हूँ। आज जो कलीसिया रात दिन दुखी है वो प्रभु यीशु मसीह में कैसे आनंदित हो सकती है? परंतु जो कलीसिया यीशु से सच्ची प्रेम करती है, जो कलीसिया यीशु से सच्चा प्रेम करता है, भले उसे दो टाइम खाने को न मिले, फिर भी जो मसीह भाई बहन यीशु से सच्चे प्रेम करते हैं वो बिना खाने के बाद भी प्रभु को धन्यवाद करते हैं कि प्रभु ने हमसे सच्चा प्यार किया। इस दुनिया में झूठा प्यार करने वाले बहुत मिलते हैं, सच्चा प्यार करने वाला शायद बहुत कम मिलते हैं, लेकिन हमसे सच्चा प्यार करने वाला हमारा यीशु है, हमारा प्रभु है, वो हमसे सच्चा प्यार करता है। हम चर्च में एक गीत गाते हैं, तेरा प्यार है महान, तेरा प्यार है यहाँ, मैं जो पहले मुर्दा था तूने डाली मुझ में जान। तो प्रभु यीशु का प्यार अति महान है, सबसे महान है। हे यीशु तेरा प्रेम कैसा महान है, आकाश के तारे पर्वत समुंदर सबसे महान है। प्रभु यीशु मसीह का प्यार हमेशा हमेशा महान है और महान रहेगा। तो आज जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह में खुश है, आनंदित है, इस संसार में दुख उठाने के बावजूद भी आनंदित है, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर जाएगा। छठवां हम देखते हैं, एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने के लिए बेताब रहती है। तो एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने के लिए इसलिए बेताब रहती है कि कब मैं उसे मिलूं, उससे बातचीत करूं, उससे अपने सुख दुख के बारे में बताऊं। तो एक प्रेमिका अपने प्रेमी से मिलने के लिए बहुत ही बेताब रहती है। आज जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह को मिलने के लिए बेताब है, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह अपने साथ लेकर जाएगा। परंतु जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह से मिलने के लिए बेताब नहीं है, बेचैन नहीं है, प्रभु यीशु मसीह के आगमन के लिए अपने आप को तैयार नहीं कर रही है, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह फिर लेकर कैसे जाएगा? दूसरा पतरस तीन अध्याय और उसका बारह पद में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, और परमेश्वर के उस दिन की बाट किस रीति से जोहना चाहिए और उसके जल्द आने के लिए कैसा यत्न करना चाहिए, जिसके कारण आकाश आग से पिघल जाएंगे और आकाश के गण बहुत ही तप्त होकर गल जाएंगे। तो आज जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह की बाट जो रही है, इंतज़ार में लगी है प्रभु यीशु मसीह के आगमन का, तो उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर जाएगा। परंतु जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह के इंतज़ार में नहीं लगी है, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह कैसे लेकर जाएगा? जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह की बाट नहीं जो रही है कि हमारा यीशु कब आएगा, हमारा प्रभु कब आएगा, इस इंतज़ार में नहीं है, उस कलीसिया को यीशु कैसे लेकर जाएगा? आज हमें यीशु का इंतज़ार करना चाहिए, यीशु के आगमन का इंतज़ार होना चाहिए। तभी हम जिस मंडली में रहते हैं उस मंडली को, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह अपने साथ लेकर जाएगा। फिर हम सातवां पढ़ेंगे, एक सच्ची प्रेमिका केवल अपने प्रेमी से ही प्रेम करती है, या फिर एक सच्ची स्त्री केवल अपने पति से ही प्रेम करती है, सच्ची प्रेम करती है। परंतु यदि एक प्रेमिका अपने प्रेमी से प्रेम तो कर रही है, परंतु वो दूसरे पुरुष के तरफ भी आंख लगा रही है, तो उसका प्रेम झूठा है। या फिर एक स्त्री अपने पति से तो सच्ची प्रेम कर रही है, परंतु पति के जाने पर वो किसी दूसरे पुरुष के तरफ आंख लगा रही है, तो उसकी प्रेम झूठी है। ठीक आज इसी प्रकार से जो कलीसिया केवल प्रभु यीशु मसीह की इबादत कर रही है, प्रभु यीशु से प्रेम करती है, प्रभु यीशु से सच्ची प्रार्थना करती है, प्रभु यीशु मसीह के वचन में लौलीन है, वो कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर जाएगा। जो कलीसिया केवल यीशु की ही इबादत करती है, परंतु जो कलीसिया यीशु को अपना दुल्हा तो मान रही है, यीशु मसीह को अपना प्रभु तो मान रही है, परंतु संसार के पराये ईश्वर की भी पूजा कर रही है, पराये ईश्वर के चीज़ों में शामिल हो रही है, पराये ईश्वरों के तीर्थ स्थलों में जाकर वहाँ पर पराये ईश्वरों के चीज़ों को देख रही है, उनमें आनंद ढूंढ रही है, तो उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर नहीं जाएगा। परंतु जो कलीसिया केवल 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 प्रभु यीशु मसीह से ही प्रेम करती है या फिर प्रभु यीशु मसीह से प्रेम कर रही है, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर जाएगा। अगर सोचिए पति घर में नहीं है, तो स्त्री यदि पति के पूछे बिना पराये पुरुष के घर में जाकर कुछ दिन रह कर आएगी, तो क्या वो अच्छी स्त्री कहलाएगी? नहीं कहलाएगी। ठीक उसी प्रकार से जो कलीसिया प्रभु यीशु मसीह से तो प्यार करती है, परंतु बाहर संसार में और बहुत सारे अनगिनत ईश्वर हैं, उनमें भी जाकर शामिल होती है, उनके तीर्थ स्थलों में जाकर दर्शन करती है, वो कलीसिया झूठी कलीसिया है। सच्ची कलीसिया अपने यीशु के साथ रहती है, अपने यीशु के संग संग चलती है, वो किसी पराये पुरुष के पीछे नहीं जाती, पराये ईश्वर के पास नहीं जाती। तो जो कलीसिया यीशु से सच्ची प्रेम कर रही है, उस कलीसिया को प्रभु यीशु मसीह लेकर जाएगा। तो आज हमने इन सांसारिक या फिर हम कहें कि शारीरिक उदाहरणों के द्वारा अपने प्रभु यीशु मसीह की बहुत सारी बातों को हमने सीखा। तो महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करें और हम कोशिश करें कि हम प्रभु यीशु मसीह से सच्चा प्यार करें, हम प्रभु यीशु मसीह से सच्चे प्रेम करें, हम उसे झूठा प्रेम न करें, क्योंकि यहोवा झूठों से घृणा करता है।